Very good evening my dear friends. अगर मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो चैट बॉक्स में एक बार यस लिख देना। Very good evening my dear friends, उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे हैं। अगर मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में रिवर्ट करना। चलिए, तो आप सभी के मैसेजेस मेरे पास आ रहे हैं कि सर आपकी आवाज़ हम तक पहुंच रही है, बहुत बढ़िया जी। तो सबको very good evening, hello, hi, नमस्ते। उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे हैं और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से चल रही है। तो my dear friends, revision through MCQ series में एक बार फिर से आपके साथ जुड़े हैं। बीच में दो दिन का ब्रेक हो गया क्योंकि हमारे जो मैनेजमेंट वाले फ्रेंड्स थे उनका एग्जामिनेशन था और बहुत ही बढ़िया एग्जामिनेशन हुआ उनका, और उम्मीद करते हैं कि आगे जो कॉमर्स का एग्जामिनेशन होगा वो भी उतना ही बढ़िया जाएगा। तो आज my dear friends आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं Paper 1 के Current Affairs. तो Paper 1 के Current Affairs पर ऑलरेडी एक सेशन आपके साथ ले चुके हैं और आज भी Paper 1 के कुछ और एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे Current Affairs से जुड़े हुए, और कुछ और नई बातें आपको जानने के लिए मिलेंगी जो कि एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से अगर हम इस एग्जामिनेशन को देखें, सितंबर एग्जामिनेशन को देखें, उस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से एक बार आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए mini combo pack, complete combo pack, Paper 2 commerce के लिए free snapshot notes, unit wise past papers, test series NTA वाले फॉर्मेट में अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप इसका बेनिफिट जरूर ले सकते हैं। काफी सारे मैनेजमेंट वाले फ्रेंड्स को टाइम मैनेजमेंट में दिक्कत आई क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिस नहीं करी थी, तो प्रैक्टिस my dear friends आप जरूर कीजिएगा। सभी यूनिट्स का वीडियो कोर्स है, सभी कोर्सेज का कॉम्बो भी अवेलेबल है, प्रैक्टिकल यूनिट्स का कॉम्बो भी ले सकते हैं और वीडियो कोर्सेज पे एक्स्ट्रा 15% ऑफ भी आपको मिल जाएगा प्रोमो कोड NTANET apply करने पे। तो चलिए my dear friends जल्दी से बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की तरफ। आज का पहला सवाल पीपल एनवायरनमेंट से जुड़ा है। National Institute of Disaster Management organized the first national conference on coastal disaster risk reduction and resilience at which Indian state UT? पहला सवाल है ये, क्वेश्चन नंबर 1 है। National Institute of Disaster Management ने अपनी पहली national conference coastal disaster risk reduction और रेजिलियंस पे कौन सी इंडियन स्टेट या यूटी में ऑर्गेनाइज करी?
निर्मल पूछ रहे हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन कब आएगा? नेक्स्ट नोटिफिकेशन देखिए मुश्किल है कि अभी नवंबर तक तो एग्जामिनेशन ही हो रहे हैं जून 19 वाले, तो अगला नोटिफिकेशन तो अभी 2-3 महीने रुक के ही आना, आना चाहिए जहां तक हमें लगता है। देखते हैं क्या एनटीए की तरफ से क्लैरिटी आती है यहाँ पर। अ, सुमित कह रहे हैं मेरा पेपर काफी अच्छा हो गया आपके नोट्स और वीडियो से, Everstudy is the best coaching for NET management. बहुत बढ़िया सुमित जी, बहुत अच्छा लगा सुनकर और उम्मीद कर रहे हैं आपका ऐसा ही इंटरेस्टिंग सा, बहुत ही अमेजिंग सा रिजल्ट निकल कर आएगा। बहुत ज्यादा खुशी होगी हमें। अपना रिजल्ट जरूर शेयर कीजिएगा हमसे। हाँ, तो आपके मैसेजेस आ रहे हैं कि सर ये, अ, थ्री और डी, थ्री और डी उड़ीसा और न्यू दिल्ली के आ रहे हैं। चलिए तो देखते हैं क्या इसका राइट आंसर है। देखिए my dear friends, New Delhi जो है वो इसका राइट आंसर है। National Institute of Disaster Management ने पहली national conference coastal disaster risk reduction और रेजिलियंस पे दिल्ली में ऑर्गेनाइज करी थी। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आपको याद कर लेना है। देखिए अगर इस इंस्टीट्यूट की बात करें तो इसकी साइट मैंने ऑलरेडी आपके लिए खोल के रखी है, तो आप देख सकते हैं दिस इज NIDM। और इसका टैगलाइन क्या है, इसका टैगलाइन क्या है वो भी देख लो एक बार, क्या पता सवाल पूछ लें। Resilient India disaster free India, इसके लोगों के नीचे लिखा है ना, resilient India disaster free India. और इसके बारे में अगर हमें जानना है तो अबाउट पे क्लिक करते हैं अगर हम, तो बताते हैं कि जी ये एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनाया था, यानी कि एक स्टेट्यूटरी बॉडी है डिजास्टर मैनेजमेंट को कोऑर्डिनेट करने के लिए। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर ये बनाई गई है और इसका क्रूशियल रोल है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के ऊपर। और काफ़ी सारे इसके फंक्शंस हैं, काफ़ी सारा सपोर्ट प्रोवाइड करता है डिजास्टर्स की मैनेजमेंट के लिए, उसके रिस्क को रिड्यूस करने के लिए। चलिए चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 2 हमारी स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं। Name the first Indian state which is going to measure gross environment product GEP। देखिए my dear friends, हमें अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखनी है तो हमारे पास दो तरीके हैं। एक तरीका तो है जीडीपी निकाल लो। जीडीपी के अंदर हमारा एम्फेसिस रहता है पैसे के ऊपर, हम पैसे के ऊपर फोकस रखते हैं, हम पैसा देखते हैं कितनी ज्यादा प्रोडक्शन हुई, मनी के टर्म्स में चीजों को देखते हैं। ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट को अगर हम देखें तो हमारे जीडीपी के अंदर हम एनवायरनमेंट को भी इंक्लूड कर लेते हैं। हमने काम तो किया, हमने प्रोडक्शन तो करी, जीडीपी तो बढ़ा, बट उससे एनवायरनमेंट को नुकसान हो गया, तो उसका कोई बेनिफिट my dear friends नहीं है। तो इसीलिए एनवायरनमेंट को भी आपको कंसीडर करना जरूरी है। और इसीलिए पहली इंडियन स्टेट जिसने इसे मेजर किया, जीईपी को मेजर किया, वो है हमारा उत्तराखंड, वो हमारा है उत्तराखंड।
ओके ओके, वो कह रहे हैं कि हिंट है यूनियन टेरिटरी। चलो बहुत बढ़िया। देखिए हमारा जो स्टेट है उत्तराखंड, आप सभी जानते हैं उत्तराखंड हमारा एक हिमालयन स्टेट है, काफी सारे माउंटेन्स हैं वहां पे, इकोलॉजिकली सेंसिटिव स्टेट है और उसी ने ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट की शुरुआत करी अपनी डेवलपमेंट को मेजर करने के लिए, इकोलॉजिकल ग्रोथ असेसमेंट के लिए इसका इस्तेमाल किया। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जी, आपको याद रखना चाहिए। चलो तीसरे सवाल पे आ गए हैं जी। Swachh Bharat mission academy. Sir Swachh Bharat mission के बारे में तो पढ़ा था, अब इसकी एकेडमी भी आ गई है क्या? जी हाँ, इसकी एकेडमी भी आ गई। Swachh Bharat mission academy has been launched by Union Minister for Jal Shakti, is a phone based academy, covers a wide range of topics under open defecation, free sustainability, as well as solid and liquid waste management. All are correct. Swachh Bharat mission academy के ऊपर आपसे सवाल यहां पे पूछा जा रहा है। देखते हैं इस सवाल का आंसर हमें कहां से सबसे पहले मिलता है। आपके आंसर्स आने शुरू हो गए हैं जी। ये सवाल नंबर हमारा थर्ड है। आंसर्स आपके आ रहे हैं सी के और डी के। डी है जी इसका राइट आंसर, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर्स हैं जी सभी के। स्वच्छ भारत मिशन एकेडमी को हमारे यूनियन मिनिस्टर फॉर जल शक्ति ने ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है। फोन बेस्ड एकेडमी है, हालांकि मैं इसके बारे में कुछ कंक्रीट इसकी साइट या कोई अभी ऐप नहीं ढूंढ पाया। आप भी जरूर एक बार सर्च कीजिएगा अगर आपको ऐसा कुछ मिलता है। और यहाँ पे 60 मिनट्स के आपको मॉड्यूल मिलते हैं जो कि बेसिकली आपके लिए ट्रेनिंग कोर्सेज हैं, जिसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स हैं ओपन डेफिकेशन फ्री से जुड़े हुए, सॉलिड और लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट से जुड़े हुए। तो स्वच्छ भारत मिशन एकेडमी अगर आपसे पूछें कहाँ पे है ये एकेडमी, तो my dear friends एक फोन बेस्ड एकेडमी है, ऑनलाइन एकेडमी है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। तो option D all are correct. चलो जी आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है the theme of world wetlands day 2020। चौथा सवाल है ना जी हमारा, हाँ जी। Theme of World Wetland Day 2020 is wetland and biodiversity. World Wetland Day every year is observed on which day? आपको बताना है ये कब मनाया जाता है हमारा वर्ल्ड वेटलैंड डे। 2020 की जो थीम है वो आपको बताई है और ये भी कहीं ना कहीं आपको याद रख लेनी चाहिए, हो सकता है इस पे भी सवाल पूछ लिया जाए। देखिए my dear friends, क्योंकि अब बहुत सारी शिफ्ट में एग्जामिनेशन हो रहा है, एनटीए के लिए भी चैलेंज है, बहुत सारे क्वेश्चन ढूंढ कर लाने हैं और इसीलिए वो बहुत सारे ऐसे सवाल भी पूछ सकता है जो कि आमतौर पे नॉर्मली नहीं पूछे जाते। और ऐसा हमें देखने को भी मिला कि current affairs के कुछ ऐसे डायरेक्ट सवाल देखने को मिले जो कि जनरली नहीं पूछे जाते, तो उन्हीं को आज हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। और आपके आंसर्स आ रहे हैं जी कि हमारा सेकेंड फेब को मनाया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे।
आपके आंसर्स यहाँ पे बहुत बढ़िया हैं, बिल्कुल आपका आंसर सही है जी, option two is the right answer. आपको थीम भी पता चल गई और इसका डे भी पता चल गया। सेकेंड फरवरी को वैलेंटाइन डे से पहले हमारा वेटलैंड डे आता है, तो पहले वेटलैंड डे विश करना है फिर वैलेंटाइन डे विश करना है, याद रखिएगा इस बात को। चलो जी, तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, India to host the thirteenth edition of conference of parties of the conservation of migratory species supported by UN Environment Programme UNEP in Feb 2020 at which Indian city? India जो है हमारी सीओपी होस्ट करने वाला है माइग्रेटरी स्पीशीज की कंजर्वेशन के लिए, जो कि यूएनईपी सपोर्ट करेगा, यूनाइटेड नेशंस का एनवायरमेंट प्रोग्राम सपोर्ट करेगा फेब 2020 में। कौन सी इंडियन सिटी में ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज होने वाली है? Uh, कुछ फ्रेंड्स मेरे रामसार कन्वेंशन का भी नाम ले रहे हैं, बहुत बढ़िया जी, रामसार कन्वेंशन आपकी जुड़ी है वेटलैंड से ही, बहुत बढ़िया। रामसार कन्वेंशन जो है उसमें हम वेटलैंड्स की प्रोटेक्शन करते हैं। इसके अंदर एक मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड भी होता है जिसके अंदर जो वेटलैंड खतरे में है ना उनकी लिस्ट बनाई जाती है। सर्च कीजिएगा अगर आपका इंटरेस्ट है थोड़ा सा पढ़ने का तो जरूर एक बार सर्च कीजिएगा। हमने बहुत सारी इन्वायरमेंट के बारे में जानकारी ले रखी है, बहुत सारा इन्वायरमेंट पढ़ा है, आपके साथ शेयर करते रहेंगे। चलिए आपके आंसर्स भी मेरे पास आने शुरू हो चुके हैं। देखिए यहाँ पे ये कॉन्फ्रेंस हुई है वो गांधी जी की नगरी है। यूएनईपी की जो कॉन्फ्रेंस है कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीशीज की, इंडिया में गांधीनगर में 17 से 22 फरवरी को की गई है। और यहाँ पे जो मास्कट रखे गए थे वो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड रखे गए थे, ऑफिशियल मास्कट। और इंडिया जो है 3 साल के लिए इसका प्रेसिडेंट बना है, ये चीजें यहाँ पे बताई गई। ठीक है, चलो जी, गांधी जी सी नगरी, गांधी जी की नगरी से आगे बढ़ते हैं और अब हम पहुंच चुके हैं हमारे छठे सवाल की तरफ, सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ अब हम यहाँ पे बढ़ चुके हैं। With which bank the government of India signed loan agreement worth dollar four fifty million to support Atal Bhujal Yojana, national ground water management improvement programme in 7 Indian states? World Bank, IMF, ADB या फिर एग्जिम। देखिए हमारी भारत सरकार ने एक लोन एग्रीमेंट साइन किया है अटल भूजल योजना को सपोर्ट करने के लिए। और यहाँ पे आप ये भी याद रख सकते हैं, ground water management improvement programme है अटल भूजल योजना। ग्राउंड वाटर पे ऑलरेडी काफी सारे सवाल एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और हो सकता है इस पे भी सवाल आपसे पूछ लें। तो हमारी इस अटल भूजल योजना के लिए कहां से लोन लेने वाली है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया? आपको बताना है कौन लोन देगा, क्या एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक देगा, क्या एडीबी देगा, क्या आईएमएफ देगा या वर्ल्ड बैंक देगा? सर देखो लॉजिकली जो आंसर है वो वर्ल्ड बैंक ही बनता है। हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, काफी सारे मेरे फ्रेंड्स कॉमर्स के हैं, हमने पढ़ा है वर्ल्ड बैंक जो है ऐसी मदद कर दिया करता है और वर्ल्ड बैंक ने ही लोन दिया होगा।
और इस योजना के बारे में भी बताया गया कि अटल भूजल योजना है, उसे हमारी जल शक्ति मिनिस्ट्री जो है उसे कौन सी स्टेट्स में इंप्लीमेंट करने वाली है? गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, कर्नाटका, राजस्थान, मध्य प्रदेश और यूपी, इन स्टेट्स में 78 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करने वाली है ग्राउंड वाटर की इंप्रूवमेंट के लिए। हाँ जी, बहुत बढ़िया। मंगेश, एक बार अपना आंसर जरूर चेक कीजिए आप। चलिए तो बढ़ते हैं अगले सवाल पे। सवाल नंबर सातवां हमारी स्क्रीन के ऊपर है। Name the Indian institute which ranked top among the Indian institutions in the nature ranking index 2020। Nature ranking index 2020 में कौन से इंस्टीट्यूशन ने बाजी मार ली? अब ये तो आपका हायर एजुकेशन से भी जुड़ा है, एनवायरनमेंट से भी जुड़ा है, दोनों का मिक्स सवाल मान लीजिए इसे आप। IIT Bombay, Tata Institute of Fundamental Research, Indian Institute of Science Education and Research, CSIR Council for Scientific and Industrial Research. तो बताइए जी, कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसने नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में टॉप रैंक हासिल किया है, उसमें बाजी मार ली है? हाँ, वर्ल्ड बैंक जो है एजुकेशन में भी, वर्ल्ड बैंक देखिए असिस्टेंस बहुत जगह पे प्रोवाइड कर रहा है इंडिया को, बहुत सारी असिस्टेंस दे रहा है, काफी सारी स्कीम्स में मदद कर रहा है इंडिया की। चलिए आंसर्स आपके बहुत ही बढ़िया। मोहम्मद असलम बहुत बढ़िया आंसर देते हुए यहाँ पे CSIR ही इसका आंसर है। बहुत बढ़िया, एक्सपेक्टेड नहीं था कि आप सही आंसर दे देंगे। देखिए ये हमारा है नेचर इंडेक्स। आप नेचर इंडेक्स को देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा है 2020 का। अगर हम यहाँ पे देखते हैं नेचर इंडेक्स के बारे में तो टॉप पे हमारा है CSIR India, ये आता है जी नंबर वन पे। और इसके बारे में अगर हम इसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करें, अबाउट में नॉलेज बेस, चलिए ये नेचर इंडेक्स जो है कुछ आर्टिकल्स के बेसिस पे, आर्टिकल के बेसिस पे रैंकिंग देता है कि जो आप कंट्रीब्यूशन कर रहे हो आर्टिकल्स वगैरह की, उसके बेसिस पे रैंकिंग देता है हमारे इंस्टीट्यूशंस को, और उसके बेसिस पे ये रैंक जो है अराइव किया जाता है। तो उसमें हमारा CSIR जो है उसने बाजी मार ली है, उसने सबसे ज्यादा रिसर्च करी है हमारे नेचर के ऊपर, इसीलिए उसको सबसे पहला रैंक यहाँ पे मिला है। ये चीज my dear friends याद रखिए। और बढ़ जाते हैं हमारे आठवें सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट हमारी स्क्रीन पे, Central government notifies national Chambal sanctuary as eco sensitive zone. Recently national Chambal sanctuary जो है कौन सी इंडियन स्टेट में लोकेटेड है? नेशनल चंबल सेंचुरी को इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया, मतलब यहाँ के आसपास कंस्ट्रक्शन वगैरह पे रोक टोक लग चुकी है। और यहाँ पे नेशनल चंबल सेंचुरी जो है कौन सी स्टेट में है वो आपसे पूछा जा रहा है। तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, कौन सी स्टेट में ये सेंचुरी लोकेटेड है? सवाल नंबर आठ का आंसर देखते हैं, कहां से सबसे पहले बढ़िया आंसर हमें देखने को मिलता है। आ, इंतजार है आपके आंसर्स का। National Chambal sanctuary eco sensitive zone, देखिए हमारी सेंचुरीज के अराउंड हमारी गवर्नमेंट जो है इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर देती है ताकि वहां पे ऐसी एक्टिविटीज ना की जाएं जिससे हमारी सेंचुरीज को नुकसान पहुंचे। और ये जो नेशनल चंबल सेंचुरी है, आपके आंसर्स आ रहे हैं बहुत बढ़िया वाले, ये मध्य प्रदेश के अंदर लोकेटेड है, मध्य प्रदेश के अंदर ये लोकेटेड है। तो हमारी जो नोटिफाई करी है इको सेंसिटिव जोन, अब उससे क्या होगा, हमारी जो इंडस्ट्रीज हैं, हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हैं, माइनिंग है, कंस्ट्रक्शन वगैरह है, वो अब यहाँ पे नहीं कर सकते। और साथ ही साथ यहाँ बोला गया it is the first and only tri state riverine protected area in India for the breeding population of gharial. तो घड़ियाल की जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पे पाई जाती है, क्रोकोडाइल की तरह दिखता है घड़ियाल, और नेशनल चंबल घड़ियाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से भी इसे जाना जाता है। ठीक है जी, तो ये थी हमारी नेशनल चंबल सेंचुरी मध्य प्रदेश के अंदर। हाँ जी, मध्य प्रदेश के अंदर है जी। Union Ministry for Tribal Affairs has constituted a committee to examine and recommend uh, the community forest resources guidelines under the Forest Rights Act 2006. Who heads the committee? देखिए my dear friends, हमारे देश के अंदर फॉरेस्ट राइट्स एक्ट करके एक कानून है। इसके अंदर बताया गया कि जो हमारे ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, काफी सारे लोग हैं जो कि जंगलों में रह रहे हैं बहुत लंबे समय से और जंगलों पे ही डिपेंडेंट है अपनी लाइवलीहुड के लिए। वो जंगलों में ही पेड़ पौधे, फल फूल इकट्ठा करते हैं, उसी से अपनी रोजी चलाते हैं। और इसीलिए हमारे इस कानून के अंदर बताया गया कि हमारे ऐसे जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, उनके कुछ राइट्स हैं। और इसी एक्ट को अभी कुछ रिव्यू करने के लिए, इस पे कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्सेज गाइडलाइंस जो लेकर आने के लिए एक कमेटी बनाई गई है। और ये कमेटी जो है my dear friends, Naresh Chandra Saxena, हैरान होता हूं आपके आंसर सही आ जाते हैं, आपको ये सब चीजें पहले से पता है तो बहुत बहुत बढ़िया है जी। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने कमेटी बनाई है नरेश चंद्र सक्सेना के अंदर, और ये बताएगी कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्सेज से जुड़ी हुई हमारी गाइडलाइंस की, हमारे जो फॉरेस्ट हैं कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, कम्युनिटी का भी उन पर राइट है। इस एक्ट के अंदर ऐसी गाइडलाइंस जो है वो हमारी जारी की जाएंगी। चलिए जी आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा क्या है? International Day of Forest is observed annually on twenty first March. What is the theme for International Day of Forest twenty twenty? International Day of Forest हमारा जो है 21 मार्च को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है। अब आप बताइए जी 2020 का जो इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट है उसकी क्या थीम है, ये आपसे पूछा गया है। सस्टेनेबल सिटीज, एनर्जी, बायोडाइवर्सिटी या फिर एजुकेशन।
International day of forest. Sir इतने सारे डेज हैं, कैसे याद करें? देखिए my dear friends, इस पे सवाल आपसे पूछ सकते हैं। अभी पहले किसी शिफ्ट में पूछा भी गया, मैच द फॉलोइंग का सवाल आपसे चार डेट को लिंक करके पूछा गया था कि आपको चार आपके ओकेजन्स बताए थे, डेज बताए थे और उनको उसकी डेट से आपको यहाँ पे मैच करना था। तो ऐसी चीजें my dear friends आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जाती हैं और इसीलिए सवाल आपसे पूछा। अगर बात करें थीम की इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट की, तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। प्रदीप सिंह, स्वाति सिंह, सुमित जोगेश, इतने बढ़िया बढ़िया आंसर्स आप दे रहे हैं आज तो। इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट जो है हर साल 21 मार्च को मनाया जाता है to raise the awareness of the importance of all types of forest and trees outside forest. Theme क्या है 2020 की? Forest and biodiversity. देखिए बायोडाइवर्सिटी हमारी है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। हमारे फॉरेस्ट के अंदर ढेर सारे जीव जंतु रहते हैं, ढेर सारी वैरायटी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है और इसी के ऊपर इस बार की थीम रखी गई है। यूनाइटेड नेशंस ने 21 मार्च को international day of forest declare किया था 2012 के अंदर और 2013 से हम इस डे को मनाते आ रहे हैं। ठीक है जी, चलो तो अब आ गए हम अपने 11वें सवाल की तरफ आ गए। Which department has launched first of its kind I got portal in Diksha platform of ministry of HRD? Diksha platform है जी मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी का। अब उससे जुड़ा हुआ एक आई गॉट पोर्टल बनाया है, किस डिपार्टमेंट ने बनाया है ये आपसे सवाल पूछा जा रहा है। दीक्षा प्लेटफॉर्म के ऊपर किस डिपार्टमेंट ने अपना एक अलग से पोर्टल बना दिया है? चलिए आपको लेकर चलते हैं इस पोर्टल के ऊपर, इस पोर्टल के ऊपर लेकर चलते हैं, है ना। यहाँ पे हमारा जो department of personnel and training है डीओपीटी, उसने लॉन्च किया है अपना इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग। जो आई गॉट है ना, इसकी फुल फॉर्म देख लो क्या है। ये है आपका integrated government online training e learning portal. Diksha की फुल फॉर्म भी देख लो क्या है, digital infrastructure for knowledge sharing. तो एमएचआरडी का ये प्लेटफॉर्म है और इसी के ऊपर हमारे एक online training e learning portal बनाया है हमारे DOPT, department of personnel and training के ऊपर। क्यों बनाया? ताकि हमारे वर्कर्स को हम ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सके कोविड नाइनटीन मैनेज करने के लिए। और ये पोर्टल आप फिजिकली भी यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे department of personnel and training और ये आपका इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग, और ये आप देख सकते हैं हमारे डीओपीटी ने बनाया है। और यहाँ पे आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन पे इसकी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर लैपटॉप पे भी एक्सेस कर सकते हैं। कोर्स का लिंक आपको यहाँ पे दे रखा है। तो यही चीज़ें my dear friends यहाँ पे बताई गई हैं। आप एक्सप्लोर कोर्सेज पे क्लिक करते हैं तो तो यहाँ पे कोर्सेज भी हमारे आते हैं, हेल्थ एजुकेशन से जुड़े हुए कोर्सेज आ रहे हैं, पुलिस एंड सिक्योरिटी एजेंसीज, ये सब कोर्सेज हमें देखने को मिल रहे हैं कोविड नाइनटीन मैनेज करने के लिए, हॉस्पिटल ट्रेनिंग टूल किट, ये सब कोर्सेज आ रहे हैं जी। चलो, तो डीओपीटी इसका आंसर था। हाँ, दीक्षा इज इक्वल टू शिक्षा देना, बहुत बढ़िया। चलो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, सवाल नंबर बारह, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जी एग्जामिनेशन के लिए। ये सवाल है, which institute has retained the top position in the Atal ranking of institutions on innovation achievements 2020 for being the best centrally funded institution in India? Atal ranking of institutions की जाती है इनोवेशन के बेसिस पे, इंस्टीट्यूशंस की इनोवेशन अचीवमेंट्स के बेसिस पे उनको रैंकिंग दी जाती है, और उसके अंदर कौन से इंस्टीट्यूशन ने अपना टॉप रैंक रिटेन किया है, ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। शिवम कुमार कह रहे हैं कि मैंने कोविड की ट्रेनिंग ली आई गॉड से, तो बहुत बढ़िया जी, खुद शिवम जी भी ये ट्रेनिंग ले चुके हैं, खुद शिवम जी भी ये ट्रेनिंग ले चुके हैं और आपके आंसर्स यहाँ पे आ रहे हैं जी। बहुत ही बढ़िया आंसर्स आए हैं। सोनिया सूद ने बोला आईआईटी मद्रास, और आपका आंसर यहाँ पे बहुत बढ़िया है। आईआईटी मद्रास ने ही टॉप किया है इस रैंकिंग के अंदर for being the best centrally funded institution in India. Twenty twenty A R I I जो रैंकिंग थी वो हमारी रिलीज की थी हमारे वाइस प्रेसिडेंट जी ने in presence of the union minister of education. एक वर्चुअल इवेंट अठारह अगस्त दो हज़ार बाईस को ऑर्गेनाइज किया गया था। तो बहुत ही रिसेंट current affairs का टॉपिक है जो कि हमें पता होना चाहिए। रुड़की नहीं है जी, आईआईटी मद्रास है, आप इसे एक बार जरूर से देखिएगा। चलो जी, अब आते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ आ चुके हैं जी, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ आ चुके हैं। Which organization is the implementing agency of Prime Minister Employment Generation Program? PMEGP हमारा जो प्रोग्राम है उसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? Coir Board, National Small Industries Corporation Limited, Khadi and Village Industries Commission, National Institute for Micro Small and Medium Enterprises. देखिए, प्राइम मिनिस्टर जी का एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है, आप इसे अपने हायर एजुकेशन के अंदर स्किल डेवलपमेंट से भी लिंक कर सकते हैं। और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसे इंप्लीमेंट कर रहे हैं उस पर सवाल आपसे पूछा गया है। तो ये my dear friends आपको याद रखना है कि हमारी KVIC Khadi Village and Industries Commission जो कि एक स्टेट्यूटरी बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर, वो इंप्लीमेंट कर रही है इस Prime Minister Employment Generation Programme को। Prime Minister Employment Generation Programme की इंप्लीमेंटिंग एजेंसी हमारी है KVIC, Khadi and Village Industries Commission. और बहुत बढ़िया जी, आपके आंसर्स तो आई जा, आई रहे हैं KVIC ऑप्शन थ्री के। काफी सारे फ्रेंड्स ऑप्शन फोर कह रहे हैं, तो प्लीज आप एक बार आंसर चेक कीजिए, यहाँ पे आपने गलती कर दी है।
लो जी, बढ़ते हैं अब अपने अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 है जी हमारा, what is the theme of World Oceans Day 2020? लो एक और डे आ गया, वर्ल्ड ओशंस डे 2020। क्या थीम है? Ocean and GDP, sustainable ocean, oceans are our real wealth, optimise our oceans. World Oceans Day 2020 की क्या थीम है, उस पर यह सवाल आपसे पूछा जा रहा है। वर्ल्ड ओशंस डे सर कब मनाया जाता है World Oceans Day? My dear friends, 8 जून को मनाया जाता है हर साल World Ocean Day to celebrate oceans and take steps to protect ocean health. Theme क्या थी वर्ल्ड ओशन डे 2020 की? Innovation for a sustainable ocean. और बताया गया कि हमारा जो कनाडा है उसने प्रपोज किया था कि वर्ल्ड ओशन डे 1992 के अंदर, उसने प्रपोज किया था 1992 के अर्थ समिट में। इसके बारे में आप सभी जानते हैं, रियो डी जेनेरियो ब्राजील के अंदर हमारा अर्थ समिट हुआ था और वहां पे कनाडा ने प्रपोजल दिया था। और फाइनली दिसंबर 2008 के अंदर हमारी यूनाइटेड नेशंस ने 8 जून को वर्ल्ड ओशन डे डिक्लेयर करने की घोषणा जो थी वो कर दी थी। तो ये हमारा था फोर्टीन सवाल। और my dear friends, अगर आपको आज हमारे डिस्कशन पसंद आ रहा है, सवाल पसंद आ रहा है, तो एक बार इस वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है ऐसी मेहनत रेगुलर बेसिस पे करते रहने का, आपके लिए ऐसे और सवाल लेकर आने का। करंट अफेयर से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं काफी सारी चीजें आज आपको सीखने को मिलने वाली हैं। उम्मीद करते हैं काफी सारी चीजें आज आपको यहाँ पे सीखने को मिलने वाली हैं। लीजिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जी। Which Indian ministry, which Indian ministry has designated DigiLocker as the sole national academic depository, NAD? चलिए बताइए। Ministry of Commerce and Industry, Ministry of I&B, Ministry of Communication and IT, Ministry of Education. किसने डेजिग्नेट किया है डिजी लॉकर को as sole national academic depository? हाँ, इसके आंसर तो आप सभी के सही ही आएंगे। आपको लेकर चलते हैं जी साइट पे, आपको साइट पे लेकर चलते हैं। आप देखिए ये नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी, नीचे लिखा है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यानी कि यूजीसी, और यहाँ पे मैं इसका लोगो देख रहा हूँ और उसके नीचे मुझे कुछ लिखा हुआ दिख रहा है, बहुत बारीक सा लग रहा है कि लिखा हुआ है। चलिए जूम करके थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं क्या लिखा है। लिखा है transparency and transformation through digitisation. तो ये इसकी टैगलाइन है जी, transparency and transformation through digitisation. ये नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी की टैगलाइन है। और इसके बारे में बताया गया कि इसकी विजन क्या है जी। इसकी विजन के बारे में बताया गया कि initiative to provide an online store for all academic awards. जो भी आपके एकेडमिक अवार्ड्स हैं, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, डिग्री, मार्कशीट, सभी आपके यहाँ पे स्टोर हो जाएंगे और आप आसानी से उन्हें एक्सेस कर सकते हैं और इनकी गारंटी भी यहाँ से रहेगी कि ऑथेंटिक है, ये भी यहाँ से पता चलता रहेगा। सभी यूनिवर्सिटीज में आप देख सकते हैं ये एप्लीकेबल है।
Academic awards into students locker, twenty four into seven online storage facility है, और आपके डिग्री, सर्टिफिकेट, मार्कशीट सब चीज़ें यहाँ पे आपकी आ जाएंगी। तो ये है जी हमारी नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी। और इसके अंदर जो हमारा है डिजी लॉकर, डिजी लॉकर जो है वो उसको हमारी यहाँ पे, अ, सोल रिपॉजिटरी बनाया गया है नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी के अंदर। तो ये हमारी सोल डिपॉजिटरी है जी इस, अ, इनिशिएटिव के अंदर। और यहाँ पे, अ, जो डिजी लॉकर है उसके अंदर आप जो है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं, अपनी मार्कशीट वगैरह, एकेडमिक अवार्ड्स वगैरह सारे आप यहाँ पे रख सकते हैं। ठीक है, चलो जी, चलो जी। तो my dear friends, इसका आंसर हमारा होने वाला है ऑप्शन नंबर 4, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन या फिर पहले मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी जो थी उसने हमारे डिजी लॉकर को sole national academic depository designate किया है। अ, thank you नवीन कुमार जी, बहुत अच्छा लगा आपकी ये बात सुन के। चलो जी, क्वेश्चन नंबर 16 पे आ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर 16 पे आ चुके हैं जी। Where was India's first e waste clinic inaugurated? India का पहला ई वेस्ट क्लिनिक जो है कहां पे इनॉग्रेट किया गया था? भोपाल मध्य प्रदेश, न्यू दिल्ली में, पुणे महाराष्ट्र में, मुंबई महाराष्ट्र में। आप सभी जानते हैं e waste, waste management, people and environment के अंदर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि हमें पढ़ना है। इंडिया का पहला ई वेस्ट क्लिनिक जो है कहां पे इनॉग्रेट किया गया है, यह सवाल आपसे यहां पे पूछा जा रहा है। इंडिया का पहला ई वेस्ट क्लिनिक कहां पे इनॉग्रेट किया गया है? ई वेस्ट मैनेजमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज है जी। हम सभी आजकल अपने मोबाइल पे काम कर रहे हैं, लैपटॉप पे काम कर रहे हैं और कुछ समय बाद ये बेकार हो जाते हैं। काफी सारे मोबाइल तो आप सभी के घरों में पड़े होंगे पुराने वाले, जो कि आपके लिए अब बेकार हैं। तो ई वेस्ट जो है बहुत बड़ी समस्या है और उसकी मैनेजमेंट हमें करनी है, और इसीलिए ई वेस्ट क्लिनिक जो है इंडिया का पहला, वो जो है हमारे भोपाल के अंदर खोला गया है। आपके आंसर्स आ रहे थे भोपाल के, बहुत बढ़िया आपके आंसर्स हैं जी। अ, नताशा, स्वाति, पूजा दुबे, अ, और निहारिका और सोनिया, ये सब कह रहे थे ऑप्शन ए भोपाल मध्य प्रदेश। तो आपके यहाँ पे आंसर्स बिल्कुल ठीक हैं, बहुत बढ़िया जी। लो जी, आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है। What is the theme of the 107th edition of the Indian Science Congress for the year 2020? Indian Science Congress का 107th एडिशन, यानी कि ये जो इंडियन साइंस कांग्रेस है ये 100 साल से भी ऊपर से चल रही है। जब इंडिया आजाद भी नहीं हुआ था तब से ये इंडियन साइंस कांग्रेस जो है ऑर्गेनाइज की जा रही है, और इसका 107वां एडिशन 2020 के अंदर जो है वो, अ, ऑर्गेनाइज किया गया। उसकी थीम क्या थी वो आपसे यहाँ पे पूछी जा रही है। तो my dear friends, इसकी थीम की अगर हम बात करें इसकी थीम थी science and technology rural development. इसकी थीम थी science and technology rural development. तो बोला है जी हमारे पीएम मोदी जी ने इनॉग्रेट किया था इस इंडियन साइंस कांग्रेस के 107th एडिशन को at University of Agricultural Sciences in Bengaluru Karnataka. इसकी थीम थी science and technology for rural development. ठीक है, सीधा सवाल था, आपको याद करना है। हम बढ़ते हैं अगले सवाल पे। हाँ, अगले सवाल पे आ चुके हैं जी हम। Which Indian, which union ministry launched Indian report on digital education 2020? अ, बहुत सीधा, बहुत आसान सवाल है, I don't think इसमें कुछ समझाने वाला है। अ, हमीम इस्लाम पूछ रहे हैं कि हमारी आंसर कीज कब आएंगी। अ, आंसर कीज, अ, देखिए, आंसर कीज जो है पिछले एग्जामिनेशंस की भी अभी रिलीज नहीं की गई, पिछले अटेम्प्ट की भी अभी रिलीज नहीं की गई। तो मुझे लग रहा है कि फाइनली आप जब सारे आपकी शिफ्ट कंप्लीट हो जाएंगी तब आंसर की आएगी, पर तब तक बहुत देर भी हो जाएगी। तो देखते हैं एनटीए क्या डिसीजन लेता है इस रिगार्ड में। अगर अभी प्रेजेंट सिनेरियो के बेसिस पे चलें तो अगले महीने तक ही एक्सपेक्टेड है आपकी आंसर की। चलिए, अ, तो हमारी जो एमएचआरडी है या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जिसका नाम अब कर दिया गया है, हाँ मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है जी। अ, कल्पना जी, अ, प्लीज आप इसे ध्यान रखिए। प्रदीप प्लीज आप एक बार ध्यान रखिए, India report on digital education, आप कंफ्यूज मत होइए। अ, आपने आंसर दिया electronics and IT, science and technology. हाँ, कहीं ना कहीं ये भी डिजिटल से तो जुड़े हैं, बट एजुकेशन से हमारी जो मिनिस्ट्री जुड़ी है वो एमएचआरडी या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जुड़ी है, और इसी ने जो है इसे रिसेंटली लॉन्च किया है। इसी ने India report on digital education 2020 को रिलीज किया है। और यहाँ इस रिपोर्ट के अंदर आपको बताया गया कौन से इनोवेटिव मेथड्स हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट्स ने अडॉप्ट किए हैं डिफरेंट स्टेट्स और यूटीज के अंदर, ताकि इंक्लूसिव एजुकेशन प्रोवाइड कर सके बच्चों को उनके घर पे। तो ये सब बातें इसके अंदर बताई गई हैं। ठीक है जी, ठीक है। तो आप इस रिपोर्ट को अगर देखना चाहें तो एक बार जरूर देख सकते हैं, इस रिपोर्ट को ग्लांस कर सकते हैं, हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको जानने को मिल जाएं यहाँ से। हाँ जी, तो हम तो बढ़ चुके हैं जी अपने अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल की तरफ आ गए हैं। सवाल नंबर 19 आपकी स्क्रीन पे है। What is the name of the challenge that is launched by India to promote indigenous microprocessor manufacturing? Atmanirbhar challenge, make in India challenge, self reliance challenge, Swadeshi microprocessor challenge. बताइए जी कौन सा चैलेंज लेकर आए हैं हम to promote indigenous microprocessor manufacturing? आप सभी जानते हैं कि जो भी कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें प्रोसेसर का होना बहुत जरूरी है, है ना। आप सभी जब मोबाइल लेते हैं तो देखते हैं ना कौन सा प्रोसेसर है इसके अंदर, स्नैपड्रैगन, वो सब चीजें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है या फिर कौन सा प्रोसेसर है, ये सब चीजें आप देखते हैं। कंप्यूटर लेते हैं तो इंटेल का है, एएमडी का है, ये सब चीजें आप देखते हैं। तो अब जैसे जैसे आपके गैजेट्स छोटे होते जा रहे हैं, अब तो स्मार्ट वॉच भी आ गई हैं, सबके अंदर प्रोसेसर तो डालना है। अब इतना बड़ा प्रोसेसर नहीं डल सकता, छोटा प्रोसेसर डलेगा, यानी कि माइक्रो प्रोसेसर हमारा डलेगा।
अब माइक्रो प्रोसेसर ही हमारा फ्यूचर है और इंडिया के अंदर हम चाहते हैं खुद माइक्रो प्रोसेसर बनाएं, मेक इन इंडिया करें इन माइक्रो प्रोसेसर्स को। और इसके लिए हमने एक चैलेंज जो है वो लॉन्च किया है। जो चैलेंज लॉन्च किया है वो हमारा है स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज। आप सभी के आंसर्स यहाँ पे ठीक नहीं आ पाए, कोई दिक्कत नहीं है। स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज इसका नाम है और इस चैलेंज के थ्रू हम इंडिजीनियस माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरिंग और डिजाइनिंग को प्रमोट करना चाहते हैं। और यहाँ पे फंडिंग भी 1 करोड़ रुपए तक की फंडिंग भी दी जाएगी माइक्रो प्रोसेसर्स बनाने के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव हमारे IT से जुड़ा हुआ, इसके बारे में भी आप एक बार जरूर पढ़िए। चलिए जी, तो आ जाते हैं आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन पे, ट्वेंटियथ क्वेश्चन पे आ चुके हैं जी। Which institute is to organize an online international conference on climate change and its impact on Himalayan region? तो हमारा कौन सा इंस्टीट्यूट है जो कि एक ऑनलाइन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करेगा क्लाइमेट चेंज पे और उसका इंपैक्ट हमारे हिमालयन रीजन के ऊपर? क्या Aryabhatta research institute of observational sciences है, क्या आईआईएससी है, आईआईटी गुवाहाटी है, या फिर आपका Birla institute of applied sciences Uttarakhand है? तो ये my dear friend सीधा सवाल है, आपको याद ही करना है इसके बारे में। और इसके बारे में आपको याद ये रखना है कि Aryabhatta research institute of observational sciences Nainital, आपका एरीज नैनीताल जो है वो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कर रहा है। क्या नाम है इस कॉन्फ्रेंस का? कॉन्फ्रेंस का नाम है aerosol air quality climate change and impact on water resources and livelihood in the greater Himalayas. तो यहाँ पे ये कॉन्फ्रेंस ये आपका ऑर्गेनाइज कर रहा है। Department of science and technology के अंदर ये एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन है और ये कॉन्फ्रेंस जो ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो लीजिए my dear friends, ये था हमारा आज का डिस्कशन। हाँ, very good evening grade up classes जी, आज आप लेट हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, तो my dear friends ये था आज का डिस्कशन। उम्मीद करते हैं कि कुछ नई चीजें आज आपको सीखने को मिली हैं। अगर आपको सीखने को मिली हैं तो my dear friends अपना प्यार भी जरूर दिखाइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अक्सर हमें सुनने को मिलता है सर आपके सब्सक्राइबर्स कम हैं बट आपका कंटेंट अच्छा है, तो हम कहते हैं कि भाई आपको हमारे चैनल को शेयर करना चाहिए, हमारी वीडियोस को शेयर करना चाहिए, तभी तो हमारे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ेंगे। चलिए जी, तो my dear friends यहाँ पे अगर आपकी कोई क्वेरी है हमारे कोर्सेज को लेकर तो आप मेल कर सकते हैं हमें, रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं फेसबुक और टेलीग्राम पे, और आप हमारी free learning app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं और आप, आप हमारी वेबसाइट जो है वो भी विजिट कर सकते हैं W W W dot Everstudy dot co dot in. हाँ जी, तो ये था आज का सेशन। थैंक यू निहारिका। अच्छा, ग्रेड अप क्लासेस कह रहे हैं अब एग्जाम हो चुका है हमारा। अच्छा जी, चलिए बहुत बढ़िया, उम्मीद करते हैं आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो गया।
Most welcome Sonia, Basu, Pooja, Saumya, Pradeep, Madhu Meghani कह रहे हैं सर स्ट्रेस हो रहा है, कैसे प्रिपेयर करें? स्ट्रेस किस बात का हो रहा है जी? 15 डेज में कैसे प्रिपरेशन करें, स्ट्रेस हो रहा है। जो आपने चीजें पढ़ी हैं आप उन्हें रिवाइज कीजिए, स्ट्रेस नहीं होना चाहिए आपको। देखिए इस टाइम पे आपको स्ट्रेस थोड़ा सा होगा ही, थोड़ा तो नॉर्मल है स्ट्रेस होना। क्यों स्ट्रेस नॉर्मल है? क्योंकि आपने ढेर सारी तैयारी करी है इस एग्जामिनेशन के लिए और आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है और इसीलिए आपको थोड़ा स्ट्रेस हो रहा है, तो बिल्कुल नॉर्मल है जी, कोई दिक्कत नहीं है। बट इस स्ट्रेस को आप थोड़ा पॉजिटिवली चैनलाइज कीजिए। कैसे चैनलाइज करेंगे पॉजिटिवली? आप इसे अपनी पढ़ाई में लगाइए। आप सोचिए कि अगर मुझे स्ट्रेस हो रहा है तो ये स्ट्रेस कैसे कम होगा? अगर मैं पढ़ाई कर लूंगी तो मेरा स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो जाएगा। अगर मैं चीज़ों को रिवाइज कर लूंगी, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लूंगी और कॉन्फिडेंट फील करूंगी तो मेरा स्ट्रेस कम हो जाएगा। जैसे जैसे कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा वैसे वैसे आपका स्ट्रेस कम हो जाएगा। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको चीज़ों को रिवाइज करना है, उन्हें प्रैक्टिस करना है, इसी से कॉन्फिडेंस आएगा और आपका स्ट्रेस कम होगा। त्रिनाथ कह रहे हैं कि आप मैराथन क्लासेस लीजिए, चलिए देखते हैं इसके रिगार्ड में क्या कर सकते हैं। Most welcome Vikas, Swati, Anil, Kalpana, anime, Animesh. Paper easy था but lengthy grade up classes कह रहे हैं, तो यहाँ पे जरूरी हो जाता है कि प्रैक्टिस ढेर सारी करें, तभी टाइम मैनेजमेंट कर पाएंगे। कल्पना कह रहे हैं फर्स्ट पेपर में प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम्स हैं तो उनके सोल्यूशन भी हैं, सोल्यूशन निकालने हैं आपको, या हमसे डिस्कस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए हमेशा मौजूद हैं। Bye bye Pankaj, okay Niharika ji, most welcome Trinath. चलो तो मैं इस सेशन को यहाँ पे एंड कर दूं, आपसे विदा ले लूं। चलो जी, तो मैं इस सेशन को आप यहाँ, यहाँ पे एंड कर रहा हूं। आप अपनी पढ़ाई करते रहिए, आपके लिए हम भी ढेर सारी मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत करते जाइए। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.